तो इंट्रो की देखिए यहाँ पे आवश्यकता नहीं है क्योंकि आप सबको पता होगा एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया है इंडिया ने। ऑफिशियली अब इंडिया ने डिप्लोमेटिकली बॉयकॉट कर दिया है चाइना के winter olympics को। ये इतिहास में पहली बार हो रहा है जब इंडिया ने किसी भी olympic games को डिप्लोमेटिकली बॉयकॉट किया है। इंडिया ने ऐसा इससे पहले कभी भी नहीं किया, तो ये अपनी जगह बिल्कुल हिस्टोरिक है। यहाँ पर आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल है कि इंडियन डिप्लोमेट कंप्लीटली बॉयकॉट करेंगे beijing winter olympics की ओपनिंग क्लोजिंग सेरेमनी। और एक और डिसीजन इंडिया ने एक्स्ट्रा यहाँ पर यह भी लिया है कि इंडिया में जो दूरदर्शन स्पोर्ट्स है, जो अकेला ब्रॉडकास्टर होने वाला था winter olympic games का, ये इन गेम्स की ओपनिंग सेरेमनी और क्लोजिंग सेरेमनी टेलीकास्ट नहीं करेगा। इंडिया के अलावा कोई भी और देश नहीं है जिसने ये भी कहा हो कि हम ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी को अपने देश में टेलीकास्ट भी नहीं करेंगे। बहुत ही मैं कहूँगा ब्रेव और प्रशंसनीय निर्णय है भारत सरकार का। हाँ, मैं यहाँ पर यह क्लियर कर दूं कि बाकी सब जो इवेंट्स होंगे winter olympics के, उनका टेलीकास्ट होगा। उनके टेलीकास्ट के बारे में प्रसार भारती के हेड ने कुछ स्टेटमेंट नहीं दी है, तो मोस्ट प्रॉब्ली हम मान के चल रहे हैं कि बाकी जो गेम्स होंगी, winter olympics होगी ओवरऑल, वो दूरदर्शन स्पोर्ट्स पर दिखेंगी। और इसका एक रीज़न भी है क्योंकि इंडिया के एक एथलीट रिप्रेजेंट कर रहे हैं इंडिया को एट the games, Arif Khan, तो हम कंप्लीटली जो इवेंट्स हैं उनको बॉयकॉट नहीं कर सकते। और इसी डिसीजन के साथ इंडिया फाइनली अब बाकी जो फ्रेंडली क्वाड कंट्रीज हैं उनके साथ जुड़ चुका है। और अजीब बात देखिए, आज है तीन तारीख, olympic games की ओपनिंग सेरेमनी होनी है चार तारीख को, बिल्कुल एक दिन पहले आप कह लीजिए इलेवेंथ आवर पे हमने डिप्लोमेटिक बॉयकॉट यहाँ पे अनाउंस किया है। और अब प्रॉपरली सारे क्वाड कंट्रीज इकट्ठा खड़ी हैं चाइना के अगेंस्ट, एक प्रॉपर डिप्लोमेटिक बॉयकॉट दिख रहा है चाइना को। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ के इसका रीजन क्या है, इंडिया ने और क्या क्या कहा है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है, इस साल टोटल कितने देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं 2022 के winter olympics में? डेढ़ सौ, वन एटी एट, वन नाइनटी थ्री या फिर नाइनटी वन? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। नाउ इंडिया को आप अगर देखो तो इंडिया ने अब तक बहुत टॉलरेंस दिखाई है चाइना के बिहेवियर को लेकर। चाइना ने हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को काफ़ी बार वार्न किया कि चाइना के अगेंस्ट नहीं बोलना, ताइवान के सपोर्ट में कुछ नहीं कहना, इंडिया ने कुछ नहीं कहा। उसके अलावा फिर हमने देखा कि बॉर्डर में भी रिसेंटली कुछ एक्टिविटीज हुई है, एक इंडियन टीन गलती से चाइना की साइड में चला गया, अब रिपोर्ट्स आई हैं कि उसका टॉर्चर किया गया था, फिर वापस चाइना ने उसको इंडिया को दिया है। मगर मैं कहूंगा चाइना ने सारी लिमिट्स क्रॉस तब कर दी जब गलवान वैली क्लैश में पार्टिसिपेटिंग कर्नल को एक टॉर्च बेयरर बना दिया winter olympics का। देखो, olympic games को हमेशा मिलिट्री जो जियोपॉलिटिक्स है इन सबसे दूर रखा जाता है। चाइना क्लियरली यहाँ पर उकसा रहा है इंडिया को, गलवान वैली के कर्नल को इस ओलंपिक सेरेमनी का पार्ट बनाकर। और इस कर्नल का नाम बाय द वे है क्वी फाबाओ। क्वी फाबाओ ही मेन रीजन है इंडिया के डिप्लोमेटिक boycott का। क्वी फाबाओ को बहुत चोटें आई थी गलवान वैली में, खूब पिटाई हुई है इसकी। चाइना ने इसी बात के लिए इसको रिवॉर्ड देने के लिए ये कहा कि तुम होगे ओलंपिक मशाल के टॉर्च बीरर। और इंटरेस्टिंग बात देखिए, सबसे पहले इंडिया से भी पहले इस निर्णय की आलोचना कहां से आई? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से। इंडियन गवर्नमेंट चुप थी, यूएस की तरफ से एक्चुअली सबसे पहले आलोचना आई चाइना को लेकर। यूएसए में बहुत ही प्रोमिनेंट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है इनके, जो फॉरेन अफेयर्स की जो कमेटी है उसके मेंबर भी हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे इनकी एक ट्वीट है, senate foreign relations committee ranking member यहाँ पर कह रहे हैं कि ये शर्मनाक बात है, ये वर्ड यूज़ किया है यूएसए ने, और मैं यूएसए ही कहूँगा क्योंकि इनकी फॉरेन रिलेशंस कमेटी के मेंबर यहाँ पर ये बात कह रहे हैं, ये कोई आम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं है, स्पेसिफिकली जो विदेश नीति देखती है कमेटी उसके मेंबर है। तो ये कह रहे हैं कि शर्मनाक बात है कि चाइना ने गलवान सोल्जर को यूज़ किया है as Beijing Olympics torch bearer. इन्होंने आगे ये कहा है कि the torch bearer for the Olympics 2022 who is part of the military command that attacked India in 2020 and is implementing genocide against the Uyghurs. तो ये कहा है कि चाइना एक तरफ तो उइगर मुस्लिम्स का जेनोसाइड कर रहा है, फिर जिस मिलिट्री ऑफिसर ने इंडिया पे अटैक किया था, मेंबर था उस ग्रुप का जिसने इंडिया पे अटैक किया था, उसको टॉर्च बेयरर बना दिया है। ये शर्मनाक बात है। US will continue to support Uyghur freedoms and the sovereignty of India, ये यूएस ने कहा। उसके बाद हमने देखा कि इंडिया के जो स्पोक्समैन है इन्होंने ओपनली ये कहा कि रिग्रेटेबल है बहुत ज़्यादा कि चाइना ने चूज़ किया है कि ये लोग पॉलिटिसाइज करेंगे olympic games को। इंडिया के जो ऑनवॉय हैं टू चाइना, ये अटेंड नहीं करने वाले ओपनिंग और closing ceremony of the Beijing winter Olympics. अब यहाँ पे मैं ये बोल दूं, यहाँ पे आप कहोगे आ, इंडिया के ऑनवॉय कौन है टू चाइना, उनका नाम क्या है? देखो अभी के लिए क्या है कि एक प्रोसेस चल रहा है, इंडिया के नए ऑनवॉय अभी डिप्लॉय किए जा रहे हैं टू चाइना, तो बाय डिफॉल्ट जो उनके अंडर टॉप डिप्लोमेट थे वो boycott करेंगे इन olympics को। तो ईदर वे इंडिया एक प्रॉपर डिप्लोमेटिक boycott कर रहा है यहाँ पर winter olympics का, और मैं कहूँगा एक बहुत ही अच्छा निर्णय है। और अब इंडिया बन चुका है सत्रहवां देश जिसने डिप्लोमेटिक boycott अनाउंस किया है चाइना के winter olympics का। बाकी कंट्रीज कौन कौन सी है? Lithuania, US, New Zealand, Australia, UK, Canada, Kosovo. जी हाँ, कोसोवो। अब हालांकि अजीब बात है, कोसोवो को हम लोग एक देश मानते नहीं है, मगर कोसोवो ने भी यहाँ पर boycott अनाउंस किया है इन winter olympics का। उसके अलावा Japan, Estonia, Austria, Belgium, Sweden, Netherlands, Denmark, Chinese Taipei, Chinese Taipei मतलब कि ताइवान और स्विट्जरलैंड। तो इंडिया अब यहाँ पर सत्रहवां देश बन चुका है। नाउ अब यहाँ पर आप पूछेंगे इसके बाद क्या होगा, काफी बड़ा स्टेप है इंडिया का। देखिए इसके बाद क्या होगा कि अब मोस्ट प्रॉब्ली चाइना की तरफ से प्रतिक्रिया आएगी, क्योंकि चाइना ने क्लियरली ये बात बोल दी थी। यहाँ पर आप देख पाएंगे बीबीसी का आर्टिकल है कि कोई भी देश अगर डिप्लोमेटिक बॉयकॉट करता है चाइना के winter olympics का, that country will pay a price. ये चाइना ने ओपनली डिक्लेयर कर दिया था बहुत टाइम पहले। और यहाँ पर आप देख पाओगे ये कंप्लीट बॉयकॉट की बात नहीं कर रहे, ये कह रहे हैं China has warned countries who have announced a diplomatic boycott of the Beijing Winter Olympics that they will pay a price for their mistaken acts. तो डेफिनेटली uh, इसका रिस्पॉन्स चाइना की तरफ से आएगा, कुछ ना कुछ ये लोग करेंगे, देखते हैं कि ये लोग क्या करते हैं। बट इंडिया के पास रीज़न यहाँ पे प्रॉपर है कि जब तक चाइना ने बिल्कुल बहुत हाई लेवल पे इंडिया को प्रोवोक नहीं किया, इंडिया ने पूरी कोशिश करी थी कि हम लोग यहाँ पर डिप्लोमेटिक बॉयकॉट नहीं करेंगे, मगर सिंस गलवान वैली इंसिडेंट को भी ये लोग बीच में लेके आ रहे हैं olympic games के, तो इंडिया को अब फाइनली ये मेजर डिप्लोमेटिक स्टेप इतिहास में पहली बार लेना होगा। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ के how many countries are participating in the 2022 winter Olympics. तो सही उत्तर इसका है option, option D is the right answer, 91 countries, क्योंकि winter olympics में एक्चुअली ज़्यादा पार्टिसिपेशन होती भी नहीं है। Total 91 countries will be participating in the winter Olympics. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप अगर upsc एग्जाम की एक प्रॉपर तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हैं लाइफ में एक बार, तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे द upsc कॉम्बो पैकेज, जिसके अंडर आप upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं in a single package. Simply click करो पिक अ प्लान पर और यहाँ पे आप 24 महीने या फिर जो 26 महीने का कोर्स है ये भी कर सकते हैं परचेस। अगर आपके पास अभी टाइम है, 2-3 साल बाद आराम से आपको एक अटेम्प्ट देना है तो you can buy these courses. मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो PD10 and the prices will start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.